नमस्कार मित्रों, मेरा नाम Manuhar Parashar है और मेरे चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, जीवन की राह चुनौतियों से भरी हुई है। इस राह में हम ऐसे फ्रेंड को हमेशा miss करते रहते हैं जो हमें सही सलाह दे और वास्तविक रूप में हमारा हमसफर बने। एक बार इन चुनौतियों से लड़कर इंसान सफल हो भी जाए, पर इस सफलता को बनाए रखना बहुत मुश्किल हो जाता है। वैसे तो ये चुनौतियाँ समय के साथ अपना सबक दे जाती हैं, परंतु हमारे पास समय का ही तो अभाव रहता है। हम इंतज़ार नहीं कर सकते ये चुनौतियाँ हमें सबक सिखाएँ और हम उससे प्राप्त अनुभव को सफलता प्राप्त करने के लिए इस्तेमाल करें। ऐसे में किताबें हमारी सहायता करती हैं, यही हमारी वास्तविक सलाहकार और सच्ची हमसफर साबित होती हैं। यह तो संभव नहीं है कि हर व्यक्ति को सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति का मार्गदर्शन प्राप्त हो जाए। ऐसे में यही किताबें हैं जो हमारा सच्चा मार्गदर्शन करती हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसी सात प्रेरणात्मक किताबों के विषय में बताऊँगी जो आपके जीवन को एक नई राह प्रदान करेंगी और सफलता के पथ पर अग्रसर करने में मदद करेंगी। सबसे पहली किताब है सकारात्मक सोच की शक्ति। ये तो सभी जानते हैं कि सकारात्मक सोच में बहुत शक्ति होती है, किंतु सभी इस शक्ति का अंदाजा नहीं लगा सकते। इस किताब को पढ़ने के बाद आपको सकारात्मक सोच की शक्ति का अंदाजा हो जाएगा, क्योंकि जैसा आप सोचते हैं वैसे ही हो जाते हैं। इस किताब के लेखक नॉर्मन विंसेंट ने इस किताब में सोच के जरिए सफलता प्राप्त करने के कई तरीके बताए हैं। लोगों ने इस किताब को पढ़कर समझ लिया है, वे सभी सफलता का स्वाद चख चुके हैं। इस किताब के लेखक का कहना है कि आत्मविश्वास बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि तुम लगातार चुनौतियों का सामना करते रहो। निष्क्रिय बने रहना ही डर का सबसे बड़ा कारण है। दूसरी किताब है सोचिए और अमीर बनिए। इस किताब का शीर्षक थोड़ा सुकून देने वाला और थोड़ा हैरान करने वाला भी है। क्या जिस अमीरी को प्राप्त करने के लिए सभी लोग प्रयासरत हैं उसे पाना इतना आसान है? हाँ, ये सत्य है। ये किताब आपकी सोच को ऐसा बनाने के लिए मददगार साबित हो सकती है। इसके चलते आप वो रास्ता पकड़ सकेंगे जो अमीर बनने की ओर जाता है। इस किताब के लेखक हैं napoleon hill. इन्होंने 40 करोड़पति व्यक्तियों का इंटरव्यू लिया और ये जाना कि उनकी सोच में ऐसा क्या है जो उन्हें आम से खास बनाता है। और इसके बाद वो समझ गए कि हमारी सोच और कल्पना की शक्ति ही हमें सफल और असफल बनाने के लिए काफी है।
ये बात तो साफ है कि जैसी हमारी सोच होगी वैसी ही हमारी लाइफ बन जाती है। ये जानने के बावजूद भी यदि हम अपनी सोच को सही दिशा नहीं दे पाते तो ये किताब आपकी काफ़ी मददगार सिद्ध हो सकती है। ये किताब आपकी सोच को बदल देगी। इस, इसे पढ़कर आपके अंदर की सारी नकारात्मकता सकारात्मकता में परिवर्तित हो जाएगी। इसे पढ़कर आप ये जान पाएंगे कि कैसे बड़ी सफलता हासिल करने के लिए बड़ी सोच विकसित की जाए, क्योंकि जब सोच बड़ी होगी तभी तो बड़े जादू दिखाई पड़ेंगे। चौथी किताब है रहस्य। यह किताब रोंडा बर्न ने लिखी है। इस किताब में आकर्षण के नियम के महत्व को बताया गया है। इस किताब में आकर्षण के नियम को दुनिया का सबसे ताकतवर नियम बताया गया है। यदि आप अपनी लाइफ में हेल्थ, मनी और सक्सेस चाहते हैं तो रोंडा बर्न की इस किताब को जरूर पढ़िए। रोंडा बर्न के अनुसार यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं तो ऐसा इसलिए है क्योंकि आप अच्छे विचारों को सोच रहे हैं। पांचवी है rich dad poor dad. अमीर व्यक्ति और गरीब व्यक्ति के अंतर को देखकर आपके मन में अक्सर ये सवाल उठता होगा कि अमीर व्यक्ति और अमीर और गरीब व्यक्ति और गरीब क्यों होते जाते हैं। आपको अपने इस सवाल का जवाब रॉबर्ट कियोसाकी की book rich dad poor dad में मिल जाएगा। आपको यह बुक पढ़कर यह भी पता चलेगा कि पैसे का सही ढंग से इस्तेमाल कैसे किया जाए। आत्मा के लिए अमृत। आपके सपने बहुत कीमती होते हैं, अपने सपनों को चोरी ना होने दें। यह जैक कैनफील्ड और मार्क विक्टर हैंसन द्वारा रचित एक बेहतरीन किताब है। यदि आपको इंस्पिरेशन के लिए छोटी-छोटी कहानियां पढ़ने का शौक है तो यह किताब आपके बहुत काम की है। इसमें 101 छोटी-छोटी मोटिवेशनल स्टोरीज दी गई हैं जो आपको इंस्पायर करने के साथ-साथ आपके दिल को भी छू लेंगी। सातवीं महत्वपूर्ण किताब है मेरा चीज किसने हटाया। इस किताब में यह बताया गया है कि अपने जीवन और काम में होने वाले परिवर्तनों का सामना कैसे करें। यह किताब डॉक्टर स्पेंसर जॉनसन द्वारा लिखी गई है। यह परिवर्तन के महत्व को बताती है। डॉक्टर जॉनसन के अनुसार यदि आप में आप परिवर्तन नहीं करते तो आप नष्ट हो सकते हैं। यह एक सरल नीति कथा है जो परिवर्तन के बारे में गहरी सच्चाइयों को उजागर करती है। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। इसे अपनाने और इसके महत्व को समझाने के लिए इसमें एक कहानी सुनाई गई है। इसे सुनने के पश्चात आप परिवर्तन को खुले दिल से अपना भी सकेंगे और उससे लाभ भी हासिल कर पाएंगे।
दोस्तों, आज इस वीडियो में हमने ऐसी चुनिंदा सात किताबों के बारे में बात की है जो आपको खुश रहने में मदद कर सकती हैं और जीवन जीने की कला सिखा सकती हैं। आपको इन किताबों को अवश्य ही पढ़ना चाहिए। इसके अलावा भी ऐसी कई किताबें हैं जो आपको प्रेरणा दे सकती हैं और आपके नज़रिए में सकारात्मक बदलाव कर सकती हैं। आप चाहते हैं कि आपका जीवन खुशनुमा बना रहे और आप सदा तरक्की के पथ पर अग्रसर रहें तो आप किताब पढ़ने को अपनी आदत में शुमार कर लीजिए। दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक और शेयर कीजिए, मेरे वीडियो पर कमेंट कीजिए तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकॉन है उसे दबाना न भूलें, जिससे मेरे चैनल के रेगुलर अपडेट्स आप तक पहुंचते रहेंगे। Thank you.